हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महंगाई भत्ते और महंगाई राहत के बारे में। देखिए, अक्टूबर माह का AICPN इंडेक्स जो है जारी कर दिया गया है और उसमें ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है। गवर्नमेंट हर महीने की अंतिम तारीख को महंगाई के आंकड़े जारी करती है और आज 30 तारीख है, वो आंकड़े जारी कर दिए गए हैं AICPN इंडेक्स के, जिसको हम उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के नाम से जानते हैं। तो जनवरी 2024 से आपका DA/DR क्या 50% क्रॉस हो जाएगा, ये सारी बातें आज के अपने इस वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले हम चलते हैं उस रिपोर्ट की तरफ। आप देखिए, ये प्रेस रिलीज दे सकते हैं, 30 नवंबर 2023, government of India, ministry of labour and employment, labour bureau की तरफ से जारी की गई है। Consumer price index for industrial workers अक्टूबर 2023, ये जो आंकड़े हैं, ये आंकड़े जो हैं अक्टूबर 2023 के हैं। All India consumer price index for October 23 increase by 0.9 points, इसमें 0.9 पॉइंट्स का इजाफा देखने को मिला है और अब वो बढ़कर 138.4 हो गया है। On one month percentage change, देखिए यहाँ पर 0.65% की जो है वृद्धि देखने को मिली है और अगर हम ईयर टू ईयर जाएं तो 0.91% की जो वृद्धि यहाँ पर देखने को मिली है। Maximum upwards pressure in correct index came from food and beverage, यानी खाने की चीज़ों में जो है सबसे ज़्यादा वृद्धि देखी गई है। देखिए मैं आपके सामने सीधा का सीधा वो चार्ट लेके आता हूं, आप यहां पर देख सकते हैं जो 137.5 हुआ करता था अब वो बढ़कर 138.4 हो गया है। जो देखिए फूड के आंकड़े थे सितंबर 2023 के, खाने पीने की चीज़ों के 140.5 से बढ़कर 142.3 हो गया है। पान सुपारी तंबाकू 156.8 से बढ़कर 157, क्लोथिंग एंड फुटवियर पर भी देखिए वृद्धि हुई है 139.4 से बढ़ के 139.5। हाउसिंग की बात करें तो देखिए 125.7 वही सेम है और अगर फ्यूल एंड लाइक की बात करें तो यहाँ पर हल्का सा जो है गिरावट देखने को मिली है 161.8 से घटकर 161.7 और देखिए मिसलेनियस में 134.7 से बढ़कर 135.1। टोटल जो वृद्धि है आप देख सकते हैं 138.4 हो गई है। अब देखिए हम DA कैलकुलेटर की तरफ चलते हैं, जहां पर हम देखेंगे कि ये जो है इसका जो इंडेक्स है, इस इंडेक्स का हमारे DA/DR पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है।
हम देखिए यहाँ पर DA कैलकुलेटर पर आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका सितंबर 2023 में 137.5 था तो उसके आधार पर DA DR की दर हो गई थी 48.54। अब देखिए अक्टूबर 2023 में ये बढ़ चुका है, 138.4 हो चुका है और इसके आधार पर अगर हम DA DR की कैलकुलेशन देखें तो 49.08% हो गया है। देखिए अगर नवंबर और दिसंबर नेक्स्ट दोनों मंथ में महंगाई नहीं भी बढ़ती है, ये 138.4 पर फिक्स भी रहता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो कैलकुलेशन भी मैंने आपके सामने की है। आपका महंगाई भत्ता और महंगाई राहत जनवरी 2024 से 50% क्रॉस करता दिख रहा है, यानी 50.18% हो गया है। और जैसे ही आपका महंगाई भत्ता और महंगाई राहत 50% क्रॉस हो गया है, देखिए आपके बहुत से अलाउंसेज हैं जो बढ़ जाएंगे, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि आपके कौन-कौन से ऐसे अलाउंसेज हैं जो यहाँ पर 25% बढ़ जाएंगे जैसे ही महंगाई भत्ता और महंगाई राहत की जो दर है वो 50% क्रॉस करती है। और अगर सरकार देखिए इसको बेसिक पे में मर्ज करती है तो ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होगी, लेकिन उसके लिए हमें इंतज़ार करना होगा। आज की इंपॉर्टेंट खबर यही है कि देखिए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत जो है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है अक्टूबर 2023 के all India consumer price index के आंकड़ों के आधार पर। जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है, तो आप चैनल से बने रहिए। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।